दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, पड़ताल दुनिया भर की। देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर पड़ताल दुनिया भर की। देश, देशों और देशों के बीच दुनिया की जो कूटनीति है, उसकी जो राजनीति है, उसका जो डायमेंशन है वो लगातार बढ़ता रहता है। सबकी कड़ियां एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। एक देश का घटनाक्रम दूसरे देश के घटनाक्रम को कैसे प्रभावित करता है, कितना गहरे प्रभावित करता है, इस पर हम सघन चर्चा करते हैं अपने कार्यक्रम में। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं afghanistan के बारे में। afghanistan में पंद्रह अगस्त दो हज़ार इक्कीस के बाद से जिस तरह से राजनीतिक घटनाक्रम बदला है, तालिबान सत्ता में आया है। शुरू में जो देश उसकी आ, सरकार को मानने से इनकार कर रहे थे, उसकी सत्ता को मानने से इनकार कर रहे थे, धीरे धीरे हमें दिखाई दे रहा है कि उसका घटनाक्रम बदल रहा है। लोग उनसे बात कर रहे हैं, तमाम देशों के बीच डायलॉग शुरू हुआ है और इसी क्रम में Moscow में एक अहम बैठक हुई जिसमें दस देश शामिल हुए, जिसमें भारत भी है। इन तमाम मुद्दों पर बात करने के लिए हमारे साथ जुड़े हैं prabir purkayastha, जो NewsClick के एडिटर इन चीफ हैं। प्रबीर, आपसे हम जानना चाहते हैं कि जिस तरह से Moscow में बीस अक्टूबर को जो बैठक हुई, जिसमें दस देश शामिल हुए, जिसमें भारत भी शामिल था, उससे क्या फ़र्क पड़ेगा और क्या दृश्य कुछ तब्दीली आएगी? क्योंकि कई देश ऐसे थे जो बिल्कुल संवाद करने को, क्योंकि औपचारिक मुलाकात है, इससे पहले दूसरे ढंग के डायलॉग्स चल रहे थे, लेकिन रूस, चीन, pakistan और ईरान की इसमें पहलकदमी काफ़ी अहम बताई जाती है, तो इस बैठक से क्या फ़र्क पड़ेगा?
देखिए, पहली बात तो एक स्वीकृति इस बात की है कि afghanistan की जो मूल मुद्दे हैं वो इसी रीजन में, जिसे कह सकते हैं नज़दीकी देशों में, पड़ोसी देशों में, इन्हीं के बीच में जब तक सॉल्व नहीं होगा तब तक afghanistan का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होने वाला है। तो ये तो एक आ, समझ लोगों में धीरे धीरे पैदा हो रही है कि NATO यहाँ आके बीस साल बमबारी करके afghanistan का जो प्रॉब्लम्स था उसको सुलह नहीं कर पाया, वो तो साफ है, <clears throat> इसीलिए उसको वहाँ छोड़ के जाना पड़ा। तो एक तो ये बात है कि ये देखे, मैप अगर देखें तो पार जो पड़ोसी देश है उनको आप देखें, यहाँ पर pakistan इधर है, हम भी बहुत दूर नहीं है, चीन है, रूस भी बहुत दूर नहीं है, ख़ास तौर से जो सेंट्रल एशिया के मुल्कों के साथ रूस की गहरी संबंध रह चुकी है और अभी भी है।
जी। हम्म। जी। हम्म।
तो इसको देखते हुए afghanistan में जो भी होगा उसका असर इस पूरे इलाके में पड़ेगा, ये सबको समझ सब सबको ये समझ है।
हम्म।
यहाँ इस बैठक के दौरान जो यथास्थिति है, रियलिटी जो है afghanistan की, वो धीरे धीरे स्वीकृति में सबको लाना पड़ रहा है। हम उस पर कुछ हद तक हम उससे अलग थे कि हम कह रहे थे नहीं, afghanistan जब तक तालिबान नहीं सुधरेगा तब तक हम उससे बात नहीं करें। अमेरिका का भी पहले रवैया कुछ और था, पर दोनों देशों ने अब धीरे धीरे तालिबान से बात करना शुरू किया। दोहा में बातचीत हुआ, हमारे भी अनऑफिशियल टॉक्स हुए। पहली बार है कि हम ऑफिशियल टॉक्स में शामिल हुए हैं तालिबान के साथ। और जो तालिबान के जो एक मिनिस्टर है उनकी ट्वीट से ये भी पता चला है, उसके ऑफिशियल हैंडल के ट्वीट से ये भी पता चला है कि यहाँ पर जो है हमारी साइड लाइंस पे भी डायरेक्ट बातचीत तालिबान से हुई है। पहली बार नहीं, पर डायरेक्ट ऑफिशियल बातचीत एक इस टॉक्स में हुई है, ये भी अब साफ है। और उसका नतीजा क्या होगा देखने को है, क्योंकि
क्योंकि जैसे नक्शे में भी दिखाई दे रहा है कि सारे जो आसपास के जितने देश हैं, मतलब दस देश शामिल हैं और उन दसों देशों का सीधा संबंध तकरीबन जो है afghanistan की राजनीति से है।
देखिए इसके और एक चीज़ देखना पड़ेगा इस कम्युनिके में जो आया है कि अमेरिका यहाँ नहीं था, अमेरिका को बुलाया गया था। उन्होंने कहा औपचारिक तौर पे उन्होंने कहा कि हमारा जो रिप्रेजेंटेटिव था वो क्योंकि बदल रहा है इसीलिए हम नहीं आ पा रहे हैं। तो हकीकत है अमेरिका डायरेक्ट बातचीत करना चाहता है, यूरोपियन यूनियन NATO के साथ मिलकर afghanistan से बात शायद करे, पर डायरेक्टली अभी भी दूसरे देशों के साथ बैठने के लिए अभी भी तैयार नहीं है। ये इसकी कम्युनिके में इनकी जो ऑफिशियल जो स्टेटमेंट्स कहिए, कम्युनिके कहिए, अंडरस्टैंडिंग कहिए, उसके बारे में भी थोड़ा विवाद है। वो जो है उस पर साफ है कि उन्होंने कहा है कि जिन्होंने afghanistan पे बीस साल बमबारी की है उनकी एक जिम्मेदारी है afghanistan में इस वक्त स्थिति को संभालने के लिए, ठीक करने के लिए। और इस इशारा यही है कि वहाँ पर afghanistan में सबसे बड़ी ज़रूरत इस वक्त है कि बाहर से एड आए, पैसे आए, खाना आए। हमने भी कहा है कि हिंदुस्तान से हमने कहा है कि हम भी कुछ खाद्य भेजेंगे। तो ये जो चीज़ है, क्योंकि नहीं तो वहाँ पर भूखमरी से लेकर बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स अगर शुरू होगा तो afghanistan में लार्ज स्केल अगर माइग्रेशन अफगान afghanistan छोड़ के जाना होता है तो यूरोप भी इससे बच नहीं पाएगा। लग सकता है उनको कि हमारे यहाँ पर ख़ास हम दूर हैं, पर अफ अफ्रीका, लीबिया में उन्होंने जो किया है, सीरिया में जो किया है यूरोप ने, ख़ासतौर से NATO देशों ने जो किया है, उससे रिफ्यूजी प्रॉब्लम यूरोप को हुआ है।
हम दूर हैं थोड़ा।
afghanistan की बहुत सारे रिफ्यूजीज़ जो है यूरोप में है और टर्की में भी पहुंचेंगे, टर्की से यूरोप में पहुंचेंगे, ये खतरा उनके लिए है। तो ये देखते हुए यूरोपियन यूनियन ने कहा है हम एक billion one point two five billion dollars हम उनको देंगे एड के रूप में।
जी, one point two five.
क्या शर्त होगा, कैसे देगा, किस तरह से इसकी वितरण होगा, वो देखने की बात है। पर अमेरिका अभी भी एड तो बात कर रहा है कि हम भी कुछ भेजेंगे, पर उसमें करीब दस बिलियन डॉलर के वो afghanistan का पैसे के ऊपर वो बैठा हुआ है, उसको फ्रीज कर दिया है।
जी जी
अब जानते ही हैं डॉलर जो है, हर चीज़ डॉलर में इंटरनेशनल ट्रेड जो जीते होती है, बैलेंस जो उनकी थी अफगान सेंट्रल बैंक की, वो भी अमेरिका के पास जमा था। तो ये सब अभी भी प्रॉब्लम्स afghanistan के लिए अमेरिका खड़ा कर सकता है, देखना पड़ेगा।
एक सीधा सवाल कि जो जिस तरह से जो स्टेटमेंट जो हमारे सामने आया है जिसमें अमेरिका की जिम्मेदारी एक तरह से बताई गई है, NATO देशों की जिम्मेदारी बताई गई है, तो ये जो बैठक है दस देशों की और जिस तरह से बयान आया है और रूस और चीन सेंट्रल एशिया में और afghanistan पर अपनी पहुंच और पकड़ दोनों मजबूत करता दिख रहा है, अमेरिका पर क्या असर पड़ेगा इस स्टेटमेंट का? क्योंकि अमेरिका आखिरी में बाहर गया, क्या उसे ये अंदाज़ा था कि इस तरह से कोई डेवलपमेंट हो सकता है कि बाकायदा बयान जारी हो?
देखिए, अमेरिका तो यहाँ से ख़त्म हो चुका है एक हिसाब से afghanistan में। कैसे फिर वापस आ सकता है? अकेला नहीं आ सकता है, उसके लिए कोई ज़रिया चाहिए, कोई देश चाहिए। अभी इस इलाके में अगर आप इन देशों को देखें, ऐसा अभी तक वो कुछ कर नहीं पाए और न कि वहाँ पर कोई बेस की स्थापना करने की संभावना दिखती है। रूस अभी कह चुका है कि सेंट्रल एशिया में अमेरिका का कोई बेस यहाँ पर होने का संभावना नहीं है, क्योंकि सब मुल्क यहाँ पर चाहते हैं कि ये हम ही सुलह करें चीज़ों की, अमेरिका की यहाँ पर आना ठीक नहीं होगा। तो ये तो ये एक बात है ही, और इसीलिए वो चीन की तरफ जो है अपना रुझान दिखा रहा है, जो क्वाड के नाम पे, ऑकुस के नाम पे जो हो रहा है, उसको लगता है कि afghanistan का हार को भुला के इन चीज़ों पर लोग इन चीज़ों पे लोगों को उलझा देते हैं।
आप उसके नाम पर उसकी भरपाई, हाँ
कम से कम डोमेस्टिक ऑडियंस के लिए, अपने देश के ऑडियंस के लिए ये बहुत अच्छी होगी कि afghanistan भूल जाएं, क्योंकि बीस साल के बाद ये हार वो हज़म नहीं हो रही है उनको, और उनके देश के लोगों को बहुत बुरा लगा। सुपर पावर है, इतना पैसा हमने खर्च किया और मिला क्या? तो ये सवाल से हटने के लिए afghanistan छोड़ के और कहीं उनको जाना पड़ेगा, वो साफ नज़र आ रहा है। तो इसीलिए afghanistan में क्या वो इस इलाके को डिस्टेबलाइज करके रखेंगे? क्या इस इलाके में रूस और चीन होने के नाते ये इनके निशाने पे होंगे? तो यहाँ पर आईसिस की बात आती है। आईसिस जैसे फोर्सेस को कौन मदद करेगा, कौन पनपने के लिए मदद कर सकता है, ये सवाल ज़रूर खड़ा हुआ है। और आईसिस
और ख़ास तौर से जो अभी दो बमबार बमबारियां भी हुई जिसमें बड़े पैमाने पे लोग आ, मारे गए, वहां पर?
अब आईसिस का टारगेट जो है ये इस तरह का विष फैलाना, अब यहाँ शिया सुन्नी का विष फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। हज़ारा जो है वहाँ पर शिया हैं, तो उनको टारगेट करके, शिया को टारगेट करके यहाँ पर दो बड़े बड़े बमबारी हुई है जिसमें सत्तर अस्सी लोग मरे हैं, और भी लोग मरे होंगे बाद में, उस वक्त उस वक्त की खबर मैं बता रहा हूँ। तो ये साफ है कि आईसिस का वहाँ पर कुछ हद तक इस तरह से डिसरप्शन करने की क्षमता है। कहा जाता है कि सीरिया से वहाँ पर ऐसे ताकतों को आने के लिए अमेरिका भी पहले से मदद किया हुआ है, क्योंकि वो afghanistan को डिस्टेबलाइज, अस्थिरता, हाँ, वो पहले की बात है, मैं तो अभी अभी की बात कर रहा हूँ।
दो हज़ार की बात वो लोग कर ही रहे हैं।
अभी भी afghanistan का अमेरिका वहाँ छोड़ने के पहले कहते हैं कि आईसिस सीरिया से आने के लिए उन्होंने मदद की है आईसिस के कुछ लोगों को। कहाँ तक इसकी सच्चाई है मुझे नहीं मालूम, पर सवाल है अमेरिका afghanistan में तालिबान सरकार को एक अनस्टेबल स्थिति में रखने की एक राजनीति कर सकती है, उसके लिए टैसिट आईसिस को क्या समर्थन किया है। सीरिया में हम जानते हैं आईसिस के इतिहास को देखते हुए, हम ये भी जानते हैं इराक में एक हिसाब से उसका क्या कहते, अब अमेरिका का छत्र छाया में ही आईसिस बढ़ी थी वहाँ पे, तो क्या अभी भी वो उस तरह के आईसिस के इस्तेमाल करेंगे, सवाल रहता है। और उइगर को लेके ये भी सवाल है कि चीन में अस्थिरता पैदा करने की कोशिश क्या, क्या करेंगे ऐसे ताकतों को इन इन जगहों पर इस्तेमाल करके, ये सवाल ज़रूर है। पर अब साफ है कि afghanistan में अगर सब मिल के कोशिश करें, शांति की पुनर्स्थापना करने की कोशिश करें, अफगान स्टेट की लोगों की कैसे राहत पहुंच सकता है इसकी कोशिश करें, तो शायद इस पूरे इलाके में हम अस्थिरता से बच सकते हैं, क्योंकि afghanistan में काफ़ी लोग रहते हैं। वो अगर फेल्ड स्टेट हो जाता है, वहाँ से लोग भागना शुरू करेंगे, छोड़ के जाना चाहेंगे, तो चारों ओर ही फैलेंगे, pakistan में भी आएंगे, ईरान में आएंगे और यूरोप में भी आएंगे। तो ये देखते हुए सबका इंटरेस्ट जो है इस पे नहीं है।
जी,
अमेरिका बहुत दूर है, अमेरिका तो
तो लिहाजा ये बैठक काफ़ी अहम है जो बैठक हुई है, और जिस तरह से उन्होंने बताया कि आगे भी बैठेंगे और आर्थिक सुदृढ़ीकरण या रीबिल्डिंग afghanistan पर भी बात करेंगे, तो उसे लगता है कि एक चैनल खुला है इन तमाम देशों के बीच में,
हाँ कि इनका स्टेक ज़्यादा है, अमेरिका का वो स्टेक नहीं है, बहुत दूर है, तो अमेरिका कुछ भी कर सकता है।
और इसमें हम भी शामिल हुए, भारत भी शामिल हुआ।
देखिए, हमें तो घसीट के हम शामिल हुए हैं। हम तो पहले कह रहे थे afghanistan में इससे इनसे बात ही नहीं करेंगे जब तक ये बदलेंगे नहीं। देखिए, बदलता इस तरह से कोई एक दिन में बदलता नहीं है, बदलेगा तभी जब आपकी एंगेजमेंट होगी, सब इलाज पड़ोसी देशों के एंगेजमेंट होगी। और सही बात तो है, afghanistan में तालिबान के चरित्र में बदलाव नहीं आया है। क्या सच क्या कहते कि रियलिस्ट राजनीति जो है कि हता यथास्थिति को देखते हुए क्या अभी वो बदलेंगे, क्या हमारी सबकी एंगेजमेंट afghanistan में होगा तो उससे बदलेंगे, ये देखने की बात है। बट अब तालिबान की चरित्र एकदम अलग हो गया, ये हमें भ्रम नहीं होना चाहिए।
ये भविष्य बताएगा कि वो क्या करेगा, कितना बदलेगा, नहीं बदलेगा,
और अगर हम एंगेज करेंगे उनके साथ तो शायद बदलने की संभावना बढ़ेगा।
तो हो सकता है कुछ दबाव,
अगर हम कोई सब पड़ोसी देशों की बात कर रहा हूँ, इस पर एंगेज नहीं करेंगे, सबके लिए खतरा है। और ये मत भूलिएगा pakistan के लिए भी खतरा है, क्योंकि डूरंड लाइन जो है आर्टिफिशियल लाइन सभी दोनों पार जो रहते हैं पख्तून को मानते हैं, तो pakistan इससे खतरे से खाली नहीं है। और वहाँ पर अगर आईसिस जैसे फोर्स पनपते हैं या तो तालिबान की जो राजनीति है वो अगर बढ़ता है उसी रास्ते पे जो पहले नब्बे के दशक और उसके बाद जो हुआ था, तब pakistan के लिए भी ख़तरा है। इसको देखते हुए सभी देशों के इसमें फ़ायदा ही है कि इससे एक एंगेजमेंट करें और कोशिश करें कि इसको रीबिल्ड करने की और एक क्या कहे कि एक नॉर्मल राष्ट्र के रूप इसको देने की सबकी शिरकत हो।
कोशिश की जाए। जी जी। आ, हम अपने पड़ोसी देश की तरफ जाते हैं, बांग्लादेश में। बांग्लादेश में हमने देखा कि आ, जिस तरह से हिंसा हुई, जिस तरह से वहाँ जो अल्पसंख्यक हिंदू हैं उन पर हमला हुआ, और उसके बाद से राजनीति बहुत गरमाई हुई है। और एक जो पॉजिटिव चीज़ दिखाई दी कि बड़े पैमाने पर लोग इस हिंसा के खिलाफ वहाँ जो माइनॉरिटी है उसके पक्ष में भी उतरे। तो ये जो हमारा ठीक पड़ोसी देश है, यहाँ पर जो हो रहा है, इसका क्या आप आपको क्या लगता है कि इसके पीछे क्या है और इसका कितना असर हम तक पहुंचेगा?
देखिए, इस्लामिक फोर्सेस जिसे हम कहते हैं, जो आपको तालिबान के बारे में भी है, आईसिस के बारे में भी है, pakistan में ऐसे ऐसे फोर्सेस हैं, सत्ता में भी कुछ है इसमें, तो ये बांग्लादेश में भी पहले थे। pakistan के जो समर्थक शक्तियाँ थी बांग्लादेश वॉर में, उन्होंने pakistan आर्मी के फेवर में जंग लड़ा था। जो जमात इस्लामी बांग्लादेश अभी जो है उसके ख़िलाफ़ काफ़ी कार्रवाई भी हुई है, क्योंकि वो एट्रॉसिटीज़ जिसे कहते हैं, बड़े पैमाने पर एट्रॉसिटीज़ पे ये भी शामिल थे। तो पर बांग्लादेश पे ये फोर्सेस मरे नहीं है, साफ है कि वो ज़िंदा है और लगातार उनकी कोशिश है कि इस्लामिस्ट आइडेंटिटी पॉलिटिक्स जिसे कहते हैं, जैसे हमारे यहाँ भी हिंदू आइडेंटिटी पॉलिटिक्स कुछ करते हैं, धर्म के नाम पे कम्युनिटी को इकट्ठा करना दूसरे के ख़िलाफ़, वो वहाँ भी वो शक्तियाँ हैं, pakistan भी वो शक्तियाँ हैं। तो वो देखते हुए बांग्लादेश पे एक बहुत बड़ी फ़र्क जो है ये है कि बांग्लादेश की लड़ाई, आज़ादी की लड़ाई के लिए जो उन्होंने लड़ा था, उस पर बांग्लादेश की एक आइडेंटिटी अलग से भी है। इस दो आइडेंटिटी की जो टकराव है वही हम बांग्लादेश पे देख रहे हैं। पर ये मत भूलना, हमारे यहाँ जो हो रहा है उसका असर भी बांग्लादेश पे पड़ रहा है। इसीलिए हमारे यहाँ अगर विभाजन बढ़ता है, मुसलमान हिंदू ये आइडेंटिटीज आते हैं सामने, तो इसका असर bangladesh में भी पड़ेगा। जैसे यहाँ पर pakistan में जो होता है उसका असर भी हमारे यहाँ पड़ता है, हमारे यहाँ जो होता है उसका असर भी pakistan में पड़ता है। तो bangladesh साउथ एशिया में अलग नहीं है, और क्योंकि बहुत सारे ऐसे राजनीतिक शक्तियाँ हैं जिस पे हमारे सत्ता सत्ताधारी पार्टी भी शामिल है, बी जे पी, वो चुनाव के दौरान जिस तरह से कम्युनल कैंपेन करते हैं उसका असर भी इस वक्त bangladesh पे पड़ रहा है, इसको हमें भूलना नहीं चाहिए। इसीलिए एक साउथ एशिया की पैमाने पे एक क्या कह सकते हैं, एक सार्विक चित्र होना चाहिए, एक पूरा चित्र होना चाहिए कि साउथ एशिया के रास्ता कौन सा है। क्या इसी विभाजनकारी रास्ते में हम जाएंगे या हम उस रास्ते में वापस आएंगे जिस पे हम एक साथ रह सकते हैं, मुल्क के हिसाब से और कौम के हिसाब से भी, ये हमको देखना पड़ेगा।
जी जी मुझे लगता है सबसे बड़ी चुनौती, चाहे वो afghanistan के संदर्भ में हो या भारत उपमहाद्वीप के संदर्भ में हो, बहुत ज़रूरी है कि एक देश और दूसरे देश के बीच कैसा रहता है, देश के भीतर कितना अमन रहता है, तो पड़ोस के देश में भी अमन की जो शक्तियां हैं वो मजबूत रहेंगी। बातचीत करने के लिए बहुत शुक्रिया। और ये पैनी नज़र मुझे लगता है कि हमें, आपको और तमाम लोगों को आस पड़ोस और देश दुनिया में बनाए रखनी बहुत ज़रूरी है। आ, हम अपना सिलसिला जारी रखेंगे, पैनी नज़र के साथ पड़ताल करेंगे देश दुनिया की खबरों पर।